पूरा देश लोहा मानेगा आज महिलाए मान रही है किसान मान रहे हैं यूवा मान रहे हैं जितने शशक्त लोग है गरीब करताओं के तरफ से लगतार जसन का माहौल है लगतार पटागे फोड़े जा रहे हैं मिठाया बाठी जा रही है पूर्ण विश्वास है कि 25 में हमारे बिहार में भाजपा की सरगार बनेगी और 24 में केंदर के नेतुत में आधर निप्रधान मंत्री जी नेतुत करेंगी अब क्या लगता है वो तो दिख रहा है तीन स्टेट में जो लड़ू बनवाया है कॉंग्रेस ने वो पूरा लड़ू भाजपा की जीत के लिए अबू बाटे चलिए भाजपा के जीत के लिए अब लड़ू बाटे को चुनाओ जीत गया है खुशित तो खुशित रहे गहीं आप ये बताईए मैं पुछना जातों चानल के माध्यम से अब पनौती कौन है पनौती आप किसको बोलेंगे राहूल गांदी जी तो मोदी जी को बोलेंग आप तो राहूल गांदी खुदी पनौती हो गए उनके रिजन में हम चुनाओं हार गया तंग्रेस अरे में जो राज्य है बड़ा राज्य है हना एक छोटी राज्य है मत परदेश है पूरा देश खुष हैं जो कि भारति का ओँषफ mm चाल लग रहा हैοι बहुत थी सुप दिन बहुत ही अच्छा लग रहा हम लोगों को तीन एंसेола हम लोगों सरकार बनौहै है जल्ब 것을 महिला बीन पर जाने के कोशिश करेंगे क्या कहिए कितना खुशी है पूरा भारत दुबा हुआ है और कांग्रेस मुक्त भारत की परतिक्षा में अब लोग है अब लोग है अचाहीं पता ही राहुल गांदी की बातों को कौन नोटिस करता है कोई बिलकुल नहीं उनकी बातों को क्यों नोटिस करें अचाहीं ज़ता है ये दोईर चौविस में क्या लग रहा है चौविस में पून बहुमत से भारते जन्ता पार्टी की सरकार बनेगी इसमें कोई दोरा नहीं है और भारते जन्ता पार्टी का खुशी आप देख सकती पार्टी के तमाम कारेकरता में खुशी का महौल है तो इस पर आपके सोचते हैं आपकी क्या प्रतिक्रिया कोमेंट को आप जोड़ दिएगा तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद